दोस्तों नमस्कार। आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि भैंसों में सफ़ेद दाग का कारण क्या है और इसकी किसकी कमी से होता है और इसका उपचार किस तरह से करेंगे। तो जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं कि जो सफ़ेद दाग है इस भैंस के पूरे शरीर पे है और लोअर एब्डोमेन पे है और इसके जेनेटेलिया के बगल में है, अडर पे है। तो ये टिपिकल प्रेजेंटेशन होता है जो अक्सर भैंसों में पाया जाता है, क्योंकि भैंसों में मेलानिन पिगमेंट बहुत ज़्यादा होता है और जब मेलानिन पिगमेंट का सिंथेसिस नहीं होता है तो इस तरह की समस्या देखने को मिलती है। ये सिर्फ देखने में बुरा नहीं लगता है, इसके और भी कई कंसिक्वेंसेस हो सकते हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसके मज़ल के ऊपर सफ़ेद दाग है और बैक के भी ऊपर सफ़ेद दाग है और लोअर एब्डोमेन में तो ये पार्टिकुलरली होता ही है। एक और कैरेक्टरिस्टिक प्रॉब्लम होता है, एक्चुअली ये प्रॉब्लम जो है वो Copper deficiency के चलते होता है और कॉपर की कमी के चलते होता है। कॉपर की कमी के चलते कई और समस्याएं आती हैं। इसमें जो congenital problem sheep and goat में है वो आपको इंजोटिक अटैक्सिया के रूप में मिलता है, यानी कि पीछे की तरफ से चलने में समस्या आती है।
चला दो भाई चलाओ।
जैसा कि आप इस भैंस को देख पा रहे हैं, ये केस हमें था जिसमें ये भैंस खड़े होने में असमर्थ थी और लहरा के चल रही थी, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। लेकिन इसमें पिकुलियर ये है कि इसका जो देख सकते हैं कि आप ये गिर रही, टिपिकली इसका जो स्किन का कलर है इसमें स्पॉट्स में white Spots पड़े हुए हैं, तो ये इंडिकेट करता है कि इसमें Copper deficiency है। तो जैसे मैं बता रहा था कि Copper deficiency जो है वो माइलिन शीथ के फॉर्मेशन के लिए भी, यानी कि नर्व के इंटीग्रिटी के लिए भी रिक्वायर्ड होता है।
पीछे घुमा दो।
और जब Copper deficiency होती है तो स्पाइनल नर्व का डैमेज होना शुरू हो जाता है और उसके माइलिन शीथ में प्रॉब्लम आती है, इसलिए अटैक्सिया आता है। तो एडल्ट एनिमल में भी देखने को मिल सकता है।
पैर पैर खड़े सी रही है।
तो इस तरह से अगर आपको प्रेजेंटेशन मिलता है, अगर स्किन का भी प्रॉब्लम और पीछे से खड़े होने में दिक्कत हो रहा है, तो आपको सस्पेक्ट करना चाहिए कि ये खड़े होने वाली समस्या भी जो है वो कॉपर के चलते है। फिर इस भैंस को हमने उन्हें सजेस्ट किया कि कॉपर ग्लाइसिनेट लगाने के लिए, और उन्होंने कॉपर ग्लाइसिनेट लगाया और विद इन ए वीक आप देख सकते हैं इसके मूवमेंट में जो पीछे से चलने का तरीका था उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट हो गया।
हम्म लियो।
तो मैं बता रहा था कि कॉपर जो है कई तरह की समस्याएं करता है अगर उसकी कमी हो जाए तो।
पहले दिन तो ये लग रहा था कि जैसे गिर जाएगी एकदम तुरंत।
इस एक तो स्किन का प्रॉब्लम है ही, स्किन का प्रॉब्लम जो है मेलानिन सिंथेसिस क्यों नहीं होता है वो इम्पोर्टेंट है। ये जो कॉपर है ये टायरोसिनेज नाम का एक एंजाइम होता है, उसका मुख्य कंपोनेंट होता है।
शायद बाएँ हाथ बाएँ साइड वाला थोड़ा सा वैसे करती है।
और जब टायरोसिनेज कॉपर डेफिशिएंट होता है तो टायरोसिनेज सही से काम नहीं करता है और टायरोसिन से मेलानिन पिगमेंट का सिंथेसिस नहीं होता है और एनिमल में फिर white Spots बनने शुरू हो जाते हैं और इसे leucoderma आप कह लीजिए, vitiligo कह लीजिए, उस तरह की चीज़ें आपको सफ़ेद दाग दिखना शुरू हो जाता है। आगे के स्टेज में ये कॉपर जो है ये एनीमिया भी करता है, इसकी डेफिशिएंसी होती है तो एक्चुअली माना ये जाता है कि जो कॉपर है ये हीमोसिड्रीन को यूटिलाइज़ करने में हेल्प करता है, यानी कि जब आरबीसी खुद डेथ हो जाती है उसके बाद आरबीसी का जो हीमोसिड्रीन रिलीज़ होता है फिर से वो उसको रीयूटिलाइज करने के लिए कॉपर की रिक्वायरमेंट होती है। इसी तरह से कॉपर जो है ये सेरुलोप्लाज्मिन का एक कंपोनेंट है और सेरुलोप्लाज्मिन जो है ये एक तरह से फेरस आयन को फेरिक आयन में कन्वर्ट कराता है और फिर फेरिक आयन जो है वो हीमोग्लोबिन के सिंथेसिस में यूटिलाइज होता है। तो ये एक दूसरा फैक्टर है जिसमें एनिमल जो है एनीमिक रहता है कॉपर के डेफिशिएंसी के चलते। इसी तरह से कॉपर के और भी कई काम हैं। ये एंटीऑक्सीडेंट जो सिस्टम है बॉडी का उसका मेजर पार्ट प्लेयर होता है। तो अगर इसकी डेफिशिएंसी होगी तो एनिमल की स्ट्रेस में रहेगा, उसकी इम्यूनिटी डाउन रहेगी। और भी एक करेक्टरिस्टिक फीचर इसमें आता है, उसे ऑस्टियोपोरोसिस कहते हैं, यानी ऑस्टियोब्लास्ट सेल की एक्टिविटी के लिए कॉपर रिक्वायर्ड होता है। अगर कॉपर की कमी हो जाएगी तो ऑस्टियोपोरोसिस होने लगता है और एनिमल में लेमनेस आता है, लेमिनाइटिस आता है। खास करके अगर आप देखेंगे तो जिस तरह से रिकेट्स में जो जॉइंट्स स्वेल होते हैं उसी तरह से Copper deficiency भी रहता है, तो जॉइंट्स जो हैं वो स्वेल होने लग जाते हैं। आप देखेंगे तो बीडिंग होगा रिब्स में, साथ ही साथ जो लॉन्ग बोन होते हैं उनमें स्वेलिंग दिखने लगती है और चलने में एनिमल जो होता है वो असमर्थ होता है।
पहले दिन तो ये लगता था कि जैसे गिर जाएगी एकदम तुरंत।
कुछ एडल्ट एनिमल्स में इसके बहुत मेजर कंसिक्वेंसेस होते हैं जिसे फॉलिंग डिजीज कहते हैं, और मायोकार्डियल डिजनरेशन होता है और सडन हार्ट ब्लॉक होता है, हार्ट अटैक आता है और एनिमल कोलैप्स कर जाता है।
शायद बाएँ हाथ बाएँ साइड वाला थोड़ा सा वैसे करती है। पैर खड़े सी रही है।
तो ये सारी चीज़ें आपको इंडिकेट कर इस तरह के सिम्टम्स मिलते हैं, यानी कि आपको सफ़ेद दाग मिल रहा है तो उसे हल्के में नहीं लेना है, उसका इलाज करना है, नहीं तो एनिमल प्रोडक्टिविटी में प्रॉपर नहीं आएगा, कई बार बीमार होगा और उसको हार्ट अटैक भी आ सकता है।
हम्म।
तो इसका ट्रीटमेंट क्या करना है? ट्रीटमेंट के लिए जो बेस्ट सप्लीमेंटेशन माना जाता है कॉपर का, वो कॉपर ग्लाइसिनेट है। और कॉपर ग्लाइसिनेट जो है आ, मार्केट में अवेलेबल है और इसका जो डोज रेट है वो 120 ट्वेंटी एडल्ट एनिमल के लिए होता है और 60 mg एक काफ्स के लिए देना होता है, सबक्यूटेनियस रूट से ब्रिस्केट रीजन में देना होता है।
कॉपर ग्लाइसिनेट देना है अगर आपको तो एक विशेष ध्यान देने वाली बात यह है कि ये बॉडी के अंदर 60 से 90 दिन यानी 60 टू 90 डेज़ बॉडी में रिटेन रहता है, तो आपको इसको दोबारा रिपीट नहीं करना है 90 दिन से पहले। इसके देने का जो तरीका है वो सब क्यूटेनियस है, ब्रिस्केट एरिया में है और एडल्ट एनिमल को आपको 120 ट्वेंटी एम जी देना है और अगर काफ है तो उसे 60 एम जी देना है। इस बात का विशेष ध्यान रखना होगा, रिपीट आपको नहीं करना है, अदरवाइज उसमें टॉक्सिसिटी हो सकती है। दूसरा ऑप्शन आपके पास है कॉपर सल्फेट का, जो पाउडर के फॉर्म में आता है, सस्ता सा होता है। इसका जो डोजिंग है आप दो से छः महीने के काफ के लिए चार ग्राम वीकली दे सकते हैं, यानी चार ग्राम आपको खिलाना है, हफ्ते में एक बार खिलाना है और तीन से पाँच हफ्ते तक आपको देना होता है। इसी तरह से एडल्ट एनिमल को अगर आपको देना है तो आठ से दस ग्राम देना है वीकली, यानी कि हफ्ते में आठ से दस ग्राम एक बार देंगे आप और तीन से पाँच हफ्ते तक आपको इसको देना होगा ओरल रूट से। तो ये दो प्रिपरेशन हैं जो मार्केट में अवेलेबल हैं और भी कई तरह के प्रिपरेशन कॉपर के आते हैं जिसका इस्तेमाल अगर आपके मार्केट में अवेलेबल है तो आप यूज कर सकते हैं और अकॉर्डिंग टू डोज रिकमेंडेशन आपको उसको यूज़ करना होगा। तो ये सारी चीज़ें अगर आप ध्यान देंगे तो Copper deficiency से होने वाली समस्या का आप इलाज कर पाएंगे, उसे पहचान पाएंगे और उस एनिमल को अच्छे से प्रोडक्टिविटी में रख पाएंगे। तो मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद, नमस्कार।